हलो फैंट्स स्वागत आपका जीए स्टूडिय पर मैं आपके सामने हाजर हूँ पॉलिटी की क्लास लेकर जिसमें आज हम लोग देखने वाले हैं पॉलिटी के अंदर की पावर प्रेसिडेंट का यह पाट टू है जिसमें मों बहुत देखेंगे इमरजेंसी पावर प्रेसिडेंट यानि कि राष्ट्रपती कि आपात कालिन सकतियां इसे में दो वियन्दी में कहेंगे राश्टर-पती की आपात कालिन सकतियाँ. हाना, समझ यह गा ध्यान से, आप लोगों ने ये को पढ़ा होगा, कि तीन प्रकार की आपात सकती होती है, राश्टर-पती के पास. यह आप लोगो को बेसक पता होगा, जिससे मतलब तीन आर्टिकल आप लोगो ने पढ़े होगे, आर्टिकल 352, देन आपने पढ़ा होगा आर्टिकल 356, एडेन आपने पढ़ा होगा आर्टिकल 360, यह तीन प्रकार की अमर्जनसी होती है, रास्ट्रपती के पास तीन प्रका करेंगे आप लोग नैस्टनल इमर्जन्सी यह दिस इस कॉल्ड रास्ट्रिय आपाथ अभी आप लोग इसकी पूरी डिटेल में अनालेसिस करेंगे दूसरा होता है जिसे हम लोग दोस्तों कहते हैं प्रसिटेंट रूल और कभी-कभी इसे गवर्नर रूल भी कहा जाता है ल फानांसियल इमर्जन्सी और इस इस कॉल्ड विट्थी या आपाथ सबसे बेसिक चीज़ है तो आपको यह याद रखी है सबसे पहली बात कि रास्ट्रपती के पास तीन प्रिकार की आपाथ सकती होती है सबसे पहला जो आपाथ कालिन सकती होता है आर्टिकल 352 के तहद द दियाविया जिसे रास्ट्रपती सासन कहते है और तीसरा आटिकल 360 है जिसे हम लो क्या गयाता फिनांसियल इमर्जन्सी या वित्या आपाथ कहते है इसके अलावे भी रास्ट्रपती के पास और भी कई सारी विसेज सकतिया है कुछ पिविलेजिस दिये गई है जैका ना ज कर सकते हैं वो तीनों फोर्स के सुप्रीम कमांडर होते हैं तीरों आंट फोर्स जो होते हैं उनके सुप्रीम कमांडर होते हैं वो लोग सवा का सेशन बुलाते हैं उसके समाप्ती की घोशना करते हैं और भी ऐसी कई सारी विसेज प्रिविलेजिस हैं कुछ विसेज पाव बेखेंगे इसके आग्या की कहानी क्या होगी एकीन करके आप लोग इन सभी को देखने का प्रयास करते हैं चीक है चल तो सबसे पहला है हमारा अब आपको ध्यान से समझना है चीजों को यह तीन आर्टिकल तो आपको याद रखने ही रखने हैं बिकाउस इस थी आर्टिकल्स आर वेरी वेरी इंपोर्टेंट फोर याद एक्जामिनेशन पॉंट अव्यू यहां से काफी आपके परिख्छा में प्रस्टों पूछे गए रहे हैं आर्टिकल 3.60 क्या है? आर्टिकल 3.60, 352 क्या है? 356 क्या है? ऐसी कई सारे सवाल पूछे गए हैं अब हम लोग सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल 3.52 यारे यारे बात इस कॉल्ड नैस्नल इमर्जन्सी सबसे पहला सवाल तो आप ये अब रखेंगे ये जो नैस्नल इमर्जन्सी है ये किस ग्राउंड पर लगाया जाता है इसका आधार होता है ये इंपोस कौन करता है ये करता है राष्टपती लेकिन इसके डिकलेरेशन की भोष्णा कौन करता है याद रखेंगे इसके डिकलेरेशन की भोष्णा राष्टपती करता है बड़ इसका आधार क्या होता है इसके जो आधार होता है दोस्तों याद रखेंगे तीन आधार होता है, सबसे पहला, एक तो क्या होता है, कि मांद के चलिए वार हो जाए, यानि कि युद्ध हो, सबसे पहरी बात याद रखेंगे, दूसरा याद रखेंगे कि एक्स्टर्नल एग्रेशन, यानि कि बाहिया आक्रमन हो जाए, एक्स्टर्नल एग्रेशन का मतलब क्या, कोई बाहरी सत्रू देश या कोई देश क्या करें, हमारे देश के ऊपर क्या करतें, अटैक करतें या आक्रमन करतें, या दूसरा कंडिशन होता है, और तीसरा कंडिश आपकर और तीसरा आप डिर्बलीम यानि कि हमारे देश के अंदर जो देश की जनता है वो सस्त्र के शाथ, सस्त्र के शाथ मतलब की हत्यार के साथ, आम के साथ क्या करते, सरकार के विरूद, मतलब सरकार की विरूद, सरकार का विरूद या देश के अंदर क्या करते, हिंसा करना सुरू करते, तो उस केस में क्या होता है, रास्ट्रिय आपात लगाया जा सकता है, लेकिन आपको यहाँ पर यह चीज़ याद रखना है, यह जो armed rebellion या सस्वस्त्र विद्रोव word है, इस word को कब जोड़ा गया? याद रखेंगे दोस्तों, इस word को जोड़ा गया 44th, this is added by, point आप याद रखेंगे, this is added by 44th constitutional amendment 1978, इसे कब जोड़ा गया? 44th संविधान शंशोधन, 1978 के दुआरा जोड़ा गया था, और यहाँ पर एक चीज़ और भी याद रखेंगे दोस्तों, कि यह जो 44th संविधान शंशोधन होता है, हमारे संविधान के अंदर, वो किस article के ताहत होता है? Article 3, 68 के ताहत होता है, इस चीज़ को भी आपने याद रखना है, और याद रखेंगे दोस्तों, कि बिफोर 44th Constitutional Amendment यहाँ पर क्या वर्ड था, याद रखेंगे एक चीज़, कि बिफोर 1978 या बिफोर 44th Constitutional Amendment, यहाँ पर जो वर्ड था, वो क्या था? इंटर्णल अनरेश्ट था, इंटर्णल अनरेश्ट या जिससे मिवों कहते हैं, आंतरिक अशांती, क्या था? आंतरिक अशांती था, यहाँ पर येalon उंटरिक अशांती वर्ड था, इस आधार पर नेस्कन इवर्जनसी लगा, पहले लगाए जाता था लेकिन इसकी जगह पर 44 में समीधान संसोधन के बाद internet unrest को हटा कर क्या लगा दिया गया वहाँ पर armed rebellion लगा दिया गया क्यों क्योंकि जब 1975 में जो national emergency लगाई गई थी कि इसके द्वारा इंद्रा गांधी के द्वारा आपको यह पता होगा कि national emergency अभी तक जो हमारे देश में लगाई गई है वह कितनी बार तीन बार लगाई गई है है ना तीन बार कब एक तो 1962 में दूसरा कब 1971 में और तीसरा कब 1975 में यह दोनों जो केस थे 1962 का valid case था यह valid case क्या था कि इंडिया और चाइना की वीच क्या चल रहा था वार चल रहा था 1962 में तो इस ग्राउड पर वार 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 क्या लगा दिया गया था दूसरा जो 1971 में जो इमर्जंसी लगाया गया था, यहां पर इंडो पार्ग और चल रहा था। 1975 में इस मुद्दे को बेस बनाकर क्या किया था इंडरा गांधे मी इमर्जंसी लगाने की कोसिस कीती। बट बाद में उनको मतलब क्या को हुआ था उनका जो मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि जिस आधार को उने लगाया था उनको वो साबित नहीं कर पाती है और उनको बाद में अपनी सरकार से स्टीफा भी दिना पड़ जाता है तो इस कारण से काफी विवाद होगा था 1975 में तो उसके बाद इस वर्ड को क्या किया गया 78 में जो Constitutional Amendment होता है वहाँ पर इससे हटा अगर क्या कर दिया गया आम्ट Rebellion कर दिया अब आपको समझना है कि आखिर जो National Emergency लगती है उस केस में होता क्या है आकर ऐसा कौन-कौन सी हमारी सक्तियां या हमारे कौन-कौन सी अधिकार छिन जाते हैं ये सवाल यहाँ पर उठता है तो सबसे पहली बात तो आपने याद ये रखनी है कि जो आर्टिकल जब भी आपकी जब भी देश के अंदर Emergency लगाई साती है चाहे वो War या External Aggression के अधार पर लगाई गी यानि कि अगर इस दो ग्राउंड पर अगर External Aggression या War के ग्राउंड पर Master Emergency लगाई जाती है तो इस दोरान याद रखेंगे Article 19 जो है Article 19 वो क्या होगा वो Suspend तो हो ही जाता है Article 19 तो Suspend होगा ही होगा Article 19 तो क्या होगा तुरत ही Suspend हो जाता है जो हमारा कहते है जिससे हम लोग क्या एक तरह से इसमें हमारा प्रेस का मतलब अधिकार है या इस Freedom of Speech and Expression है और भी कई सारे अधिकार है वो Article 19 सस्पेंड हो जाता है दूसरा याद रखेंगे यहाँ पर आपका पूछा जाता है कौन सा Article Suspend नहीं होता Article 20 और 21 के अंदर जो भी Fundamental Rights है Article 20 और 21 नौट सस्पेंड है यानि कि समझेगा यहाँ पर Article 20 और 21 के अंदर जो भी आपका Fundamental Rights है उसको छोड़ कर बाकी सारे Fundamental Rights क्या होते हैं All Fundamental Rights are suspended यानि कि यहाँ पर एक चीज़ याद रखेंगे कि जब भी इस दोनों ग्राउंड पर National Emergency को लगाया जाता है यानि वार या External Aggression के आरहार पर तो Article 20 और 21 जैसे Article 21 के अंदर क्या है राइट तो लिवली गुट यानि कि एक तरह से जीने का अधिकार है निजता का अधिकार है कहीं आने जाने की स्वतंतरता है ये सारी स्वतंतरता इसके अंदर है Article 21 के अंदर और याद रखेंगे कि यहाँ पर Article 20 और Article 21 के अंदर जो भी आपके Rights हैं उसको छोड़ दिया जाए बाकि सारे Fundamental Rights आपके क्या हो जाते हैं सस्पेंड कर दिया जाते हैं जब इस दोनों Ground पर आपका Emergency लगता है लेकिन जब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर यह जो Armed Rebellion है ससस्त विद्रो है अगर इस आधा पर Emergency लगाई साए तो क्या होता है याद रखेंगे इस दोरान Article 20 and 21 को छोड़ कर यानि Accept Article 21 20 and 21 यानि कि यह जो है यह Fundamental Rights आपके कभी भी नहीं चीना जा सकता यह जो Article 20 and Article 21 के अंदर जो भी मौलिक अधिकार हैं उनको आपसे किसी भी आधार पर किसी भी ग्राउंड पर नहीं चीना जा सकते चाहे वो National Emergency की क्यों ना लगी हो Article 21 and 21 को छोड़ कर प्रेसिडेंट चाहे प्रेसिडेंट चाहे तो एक या एक से अधिक Fundamental Right को यानि मौलिक अधिकार को Suspend कर सकता है यानि कि Suspend कर सकता है Clear a point, बात को समझ गया यानि कि अधर मान के चलिए इस आध्रेवलियाना ससस्त रविद्रों के आधार पर National Emergency को लागू किया गया है यहाँ पर Article 20 and 21 को तो निरस्ट किया ही नहीं जा सकता लेकिन इसके बाद कि जितने भी Fundamental Rights है वह राष्टपती चाहे तो उसमें से एक को Suspend कर सकता है चाहे तो दो को कर सकता है चाहे तो इसके अलावे जितने भी Fundamental Rights है सभी को Suspend कर सकता है यह राष्टपती के ऊपर निर्वर करता है Clear है यह चीज़? यानि कि आपको यह समझ में आज़े कि कौन से आर्टिकल कभी भी Suspend नहीं होता है आर्टिकल 20 and 21 इस दोनों केस में क्या होता है आपके 20 and 21 को छोड़कर बागी सभी Fundamental Rights Suspend हो जाता है बट इन दिस केश यह राष्टपती के ऊपर निर्वर करता है इस दोनों आर्टिकल को छोड़कर बागी किनकी Fundamental Rights को Suspend करना या किनको नहीं करना है अब आपके मंद में सवाल यह उठना चाहिए कि आखिर इसकी Validity कितनी होती है इसकी वाइदता कितनी होती है कितने दिनों तक यह Fundamental Rights लगा रहता है कितने दिनों तक यह Fundamental Rights मतलब कितने दिनों तो ये नैस्तों इमर्जन्सी लगा रहता है ये से समाव्त कैसे किया जाता है इन सभी तच्चों के अगर चड़ चगर तो पहले आप इतना लिख लीजिए फिर हम लोग चिलता है इसके आगी चिल अब हम लोग बात करते हैं कभी भी याद रखेंगे जो रास्ट पती सासन लगता है इसके लिए आप नौट कर लेंगे पॉइंट को इमर्जन्सी रास्ट्रिया आपाद जब भी लगता है रास्ट्रिया आपाद के लिए आप इक पॉइंट याद कर लेंगे लिख लेंगे, कभी भी राश्ट्रिय आ पात, कैबिनेट के लिखित सलाह पर, विटेल, रिकोमेंडेशन आफ कैबिनेट जरूदी, यानि की कैबिनेट की लिखित सलाह आवस्यक है कि इसके लिए, लिखित सलाह पर, कैबिनेट की लिखित सलाह पर, किसकी घुसना करता है, राश्ट्रिय आपात की घुसना करता है, यानि, प्रेसिडेंट डिकलेयर नैस्नल इमर्जेंसी और रिटन रिकोमेंडेशन आफ कैबिनेट, राश्ट्रिय आपात की घुसना करता है, हिंदी इंगलिस में आप इसे निख सकते हैं कि President Declare National Emergency on the recommendation of on the recommendation of Cabinet अब याद रखेंगे जैसे ही President Declare करेगा यह जो घूसना है अगले एक महा के लिए प्रभा भी हो जाएगी इस declaration इस declaration इस वरिट इस declaration इस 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 निख सकते हैं यह घूसना अगले एक महा के लिए प्रभा भी हो जाएगी यानि कि अगर राष्टपती ने Declare किया आज तो यह automatically एक महा तक क्या हो जाएगी लागू हो जाएगी अब अगर याद रखेंगे if Parliament passed this declaration if Parliament, समझाएगे सभी तर्थयों को, if Parliament passed this declaration by 2 by 3rd majority यानि कि by special majority, 2 by 3rd majority, then it will extend it then it will extend it for 6 months, otherwise, otherwise lapse यानि कि इसका मतलब क्या हिंदी में लिख रहेंगे अगर शंसर इस घोचना को, हिंदी में लिख रहेंगे अगर शंसर इस घोचना को दोतिया ही बहुमत से पारित कर दे यानि कि अगले 6 months के लिए यानि कि अगले 6 months के लिए प्रभावी हो जाएगे या फिर निरस्त हो जाएगे इन सभी तर्थयों को हम लोग समझेंगे तेखिए, यानि कि जैसे राश्ट्रपती ने अपार्थी घोचना करी कि घोचना करने के साथ ही वो एक महरे के लिए क्या हो जाएगे लाग हो जाएगे अब अगर इस one month के अंदर विदिन दिस one month अगर पार्लियमेंट क्या करता है जो राश्ट्रपती का जो डिक्लेरेशन है उस यानि कि जो national emergency का declaration है उसे रास्ट अगर संसर कितने बहुमत से दो तियाई बहुमत यानि two by third majority यानि कि special majority से क्या करते पारित कर देता है ये अगले six month के लिए क्या हो जाता है लाग हो जाता है अगर ये दो तियाई बहुमत से संसर से पारित नहीं हुआ याद रखेंगे इसे फिर क्या कर दिया जाता है इसे दिरस्त कर जा जाए जाए कि national emergency जो वो क्या हो जाएगा समाप्त हो जाएगा फिर तीक है अब अगर हम लोग बात करें अगर इस six month के बाद भी याद रखेंगे अगर पार्लियमेंट चाहे तो इस national emergency को हर six month में पास कर और उस पर राष्टपती की मनजूरी लेकर unlimited time के लिए national emergency को क्या कर सकता है लगा सकता है clear effort तो इस point को आप लोग not कर लेंगे अब हम लोग चलता है देखते हैं कि आगर इसको निरस्ट करने के क्या तरीक है कैसे आगर राष्ट्रिय आपार्थ को कैसे निरस्ट किया जा सकता है इस तब कि को समझते हैं द्यान से सभी लोग समझेंगे इससे इस पाइंट को लिख लेंगे पार्लियमेंट हर six month में हर six month में national emergency को पास करके Unlimited Time के लिए Extend कर सकता है Extend कर सकता है यानि कि लागू कर सकता है या आगे बढ़ा सकता है अब यह Suspend कैसे होता है Suspension of National Emergency यानि कि National Emergency समाप्त कैसे होता है राष्ट्रिय आपात की घोषना कैसे समाप्त होती राष्ट्रिय आपात देश में कैसे समाप्त होता है इसके दो तरीके है सबसे पहला तरीका याद रहते हैं कि Precedent Withdraw Precedent Withdraw His Declaration यानि कि कैसे राष्ट्रपती अगर अपनी घोषना वापस ले ले कि इननी में रिख लेंगे राष्ट्रपती अपनी घोषना क्या कर ले वापस ले ले यानि राष्ट्रपती ने कह दिया कि नहीं अर्थ से क्या हो गया राष्ट्रिय आपात की घोषना को मैं क्या करता हूँ वापस लेता हूँ यानि कि राष्ट्रिय आपात समाप्त हो गया आइसा राष्ट पती के रहे, तो यह क्या होगा, national emergency finish समाप्त हो जाएगा, और दूसरा, if लोगसभा passed, if लोगसभा passed the resolution of, suspension of, resolution of, suspension of national emergency by simple majority, national emergency by simple majority, समझना है, यानि कि अगर, यहाँ पर समझेंगे ठ्यान से, अगर लोगसभा, यहाँ पर देखें महने संसद नहीं लिखा है, यहाँ पर वन्ली महने क्या लिखा है, लोगसभा, यानि कि अगर लोगसभा, जो suspension है, यानि कि जो राष्ट्री आपात है, उसको suspend करने का, यानि उसको समाप्त करने का जो resolution है, उसे किस majority से, शाधारन भूहमत से, अगर क्या कर दे, पारित कर दे, तो भी क्या हो सकता है, राष्ट्री आपात को समाप्त किया जा सकता है, यह चीज़ आप यहाँ पर गौर करेंगे, कि एक तो president चाहे तो अपने declaration को वापस लेकर क्य कर सकता है, राष्ट्री आपात को समाप्त कर सकता है, दूसरा आप यहाँ पर यह चीज़ नोटिस करेंगी, कि जब हमें राष्ट्री आपात को impose करना था, यह उसे extend करना था, तो उसे 2 by 3rd majority से pass किया जा रहा था, और किस के दौरा पास किया जा जा रहा था, तो पूरी संस लोक्षभा और by which majority, by simple majority से pass करा कर उसे समाप्त किया जा सकता है, यहाँ पर एक चीज़ आप हमीशा याद रखेंगे, कि जब भी नैस्तन इमर्जंसी लगती है, या जब भी नैस्तन इमर्जंसी पूरे देश में impose होता है, उस दौरान याद रखेंगे Supreme Court और उसकी scrutiny इसके Supreme Court और उसकी scrutiny यानि कि उसके अंदर काम करने वाली जो मतलब जो लोग हैं, उसकी scrutiny इसके दाएरे में नहीं आते है, यानि इस नैस्तन इमर्जंसी के दाएरे में नहीं आते है, यानि कि Supreme Court as it is अपना काम करता रहेगा, उसके काम में कोई भी रखल अंदाजी नहीं होनी चाह तो ये आपको नहीं नहीं इस निमर्जंसी के बारे में इन सभी तत्यों को याद रखना है, अब हम लोग बात करेंगे दोस्तों इसके आगे जो कि हमारा अगला मुद्धा है, जिसका नाम है प्रेसेडेंट रूम, ठीक है, यात है का आप आप लोगों समझ में आ रिया हो अब हम लोग बात करते हैं प्रेसेडेंट रूम की, तो देखिए, प्रेसेडेंट रूम क्या होता है, अभी अभी हम लोगोंने देखा है कि प्रेसेडेंट रूम जो आता है, वो किस में आता है, आर्टिकल 356 में आता है, इस चीज़ को तो हम लोगोंने अभी अभी देख यह रास्ट पतीन सासन स्बसे पहले कहा लगाका लगता की पीछे इसकी पर curly है तो याद रखना है सबसे पीछे प्रेशिटेंट रूर लगने का जो रीजन होता है इसका जो ग्राउंड होता है, फैलियर आफ, फैलियर आफ, कॉंस्टिचूस्नल मसिनरी, कॉंस्टिचूस्नल, कॉंस्टिचूस्नल, मसिनरी इन स्टेट, यानि कि किसी राज्य में समवैधानिक तंत्र की विफलता, यानि कि याद रखेंगे यहाँ पर, कि अगर, यहाँ पर फॉइंट आप लोग याद रखेंगे, अगर राष्टपती को गवर्नर के द्वारा, या किसी अन्यमात्य हमसे, ज्यान से समझेगे, आप लोगों ने, जब हम लोग आगे चलेंगे गवर्नर के बारे में पढ़ेंगे, तो गवर्नर जो होता है, एक्चल में क्या होता है, वो सेंटर का एजेंट होता है, या रास्टपती का एक, क्या कह सकते हैं, कि रास्टपती का एक तरह से हर स्टेट में नजर रखने वा कामधानों के according या constitutional provisions के according हो रहा है या नहीं हो रहा है इन चिज़ों का ध्यान रखना होता है और अगर governor ने रास्टपती को लेकित में या और किसी भी अन्यमाध्यम से रास्टपती के पास ये सूचना आती है कि किसी भी राज्यमें क्या है कोई भी मतलब कामधान या कोई भ रहा है वो constitution के according नहीं हो रहा है वहाँ पर constitution की धजियां उड़ाई जा रही है इस case में रास्टपती क्या कर सकता है उस particular state में या एक से ज़्यादा state में भी क्या कर सकता है प्रेसिडेंट रूल को impose कर सकता है चिकल लेकिन याद रखींगे यहाँ इस point को यह जो अगर governor की report या किसी अन्यमाध्यम से इस point को आप लोग लिख लेगे मैं बोल दे रहा हूँ अगर governor के report या किसी अन्यमाध्यम से लिख लेंगे point को अगर governor की report या किसी अन्यमाध्यम से रास्टपती को यह पता चलता है कि राज्य की जो मतलब गौडी है राज्य की जो government है वो संभिधान के according नहीं चल रही है constitutional provisions के according नहीं चल रही है तो रास्टपती उस राज्य में राश्टपती सासन लागू कर सकता है। इस point को आप लिखेंगे। और इसके बाद लिखेंगे कि ये declaration यानि कि ये घोसना राश्टपती सासन की ये declaration अगले दो माह के लिए, दो माह के लिए, दो मन्त तक क्या हेगी? अगले दो मन्त तक क्या हेगी? इफेक्टिव रहेगी, इस चेश को याद रखेगे और याद रखे इसके बाद अगर पार्लियमेंट इस declaration को येानि इस घोसना को दो मन्त के अंदर पास कर दे, टू मन्त के अंदर क्या करते पास करते यानि पारित करते तो ये six month के लिए क्या हो जाएगी अब ये छे माह के लिए प्रभावी हो जाएगी यानि effective हो जाएगी प्रभावी हो जाएगी otherwise या अन्य था क्या हो जाएगी lapse हो जाएगी या निरस्त हो जाएगी ठीक है अन्य था निरस्त हो जाएगी ठीक है अब याद रखेंगे अब याद रखेंगे कि यहां पर note में एक point याद रखेंगे कि अगर parliament ने अगर parliament के दौरा declaration pass कर दी गई है तो उस state की legislative assembly को अगर यहाँ पर इस point को लिख लेंगे अगर Parliament ने declaration pass कर दी है declaration pass कर दी है तो उस state की legislative assembly को यानि विधान सभा को भंग किया जा सकता है यानि dissolve किया जा सकता है किया जा सकता है यानि विगटिप किया जा सकता है वंग ने यहाँ पर actually dissolve ही लिख ले जिए विगटिप किया जा सकता है इसको आप याद रखेंगे नौट विबाकाईबा इस point को लेंगे जब इसका मतलब समझता है यानि कि जैसे मान के चलिए रास्टपती ने क्या किया इस declaration को घोषना की प्रेसिडेंट रूल की किसी स्टेट में तो वो अगले दो मंत तक एफेक्टिव रहेगी प्रभावी रहेगी और अगर इस दो मंत के अंदर पार्धेमेंट क्या करता है उसे पास कर देता है उस रास्टपती के declaration को उस पार्टिकुलर स्टेट में प्रेसिडेंट रूल के लिए तो वो जो हमारा मतलब ये जो declaration है वो अगले 6 मंद के लिए फेक्टिव हो जाएगी अगर पास नहीं होता है तो क्या हो जाएगी ये लेप्स हो जाएगी यानि समाप्स हो जाएगी यानि राष्टपती शासन जो उस राज्जी में क्या हो जाएगा समाप्स हो जाएगा लेकिन अगर मानके जलिए राजसंसब ने इस गोशना को पारित किया तो ये जो हमारा राज्य के अंदर जो विधान सभा है उस विधान सभा को विगटित किया जा सकता है और वहां पर नए चुनावों की फिर घोशना की जा सकते हैं इंतर्थ्यों को याद रखेंगे अब हम बात करते हैं इसके आगे कि अगर 6 मंत के बार पार्लिमेंट इस डेक्लरेशन को एक दुबारा पास कर दें फटवगर इसको लिख लए गया अब यहां पर मैं पॉइंट आपको लिखाऊंगा जल्दी आपको Point Note करना है फिर हैं इससे समझाऊंगा अगर पार्लिया में इस डेक्लरेशन को 6 मंत के अंदर दुबारा पारित कर दें समझना अगर पार्लिया में same declaration को फिर से six month जैसे complete हुआ, उस six month के अंदर फिर से क्या करें, एक बार दुबारा पास कर दे, ये फिर से अगले six month के लिए लागू हो जाएगी, यानि कि ऐसे ऐसे करके अगर संसत जाहे, तो maximum कितने साल तर three year तर राष्टपती शासन को लगा सकता है, लेकिन एक साल से, जै जैसे एक बार तो six month के लिए हुआ, फिर से अगर उस declaration को संसर पास कर देता है दुबारा, तो फिर से अगले अच्छा मैने के लिए हो जाएगा, यानि एक साल हो जाएगा, लेकिन एक साल के बाद राष्टपती सासन तभी लग सकता है किसे state में, एक year से जादा, एक year से ज पहला, पहला क्या हो कि article 352 के according, article 352 के तहत क्या लगी हो, राष्ट्रिय आपात लगी हो, राष्ट्रिय आपात लगा हो, और दूसरा, election commission, यानि election commission जो है, यानि जैसे हम लोग क्या कहते है, चुना आयो, यह certify कर दे, यह मतलब कह दे, यह certify कर दे कि state में, कि state में अभी election कराना, यानि कि चुनाव कराना possible नहीं है, यानि संभव नहीं है, यह election commission के बारे में पता है न, आपको election commission of India जो है, उसके लिए कौन सा article है हमारे संभिधान में, article 324 है, यह आपको पता होगा, याद रखेंगे कि एक साथ को संसर क्या कर सकता है, पारिख करके लगा सकता है, लेकिन एक साथ से ज़्यादा तब ही लगाया जा सकेगा, जबकि article 352 के तथ राश्टी आपात लगा दी गई हूँ, यह राश्टी आपात लगी हूई हूँ, या फिर दूसरा, condition यह हो सकता है, यह राश्टी की जो इस्थितियां है, इन परिस्थितियों में जुनाव वहाँ पर नहीं कराया जा सकता है, यह election commission रिटन में क्या कर दे, गौर्वर्मेंट को दे दे, तो इस case पर करी फिर एक साथ से ज़्यादा प्रेसिडेंट रूल को लगाया जा सकता है, जिकन, अब याद रखेंगे maximum duration जो है प्रेसिडेंट रूल का, वो कितना है, maximum duration कितना होता है, अधिक्तम कितने समय तक प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है, याद रखेंगे 3 एर तक, maximum 3 वरसों तक रास्टपती सासन को लगाया जा सकता है, इसके बाद कुछ तर्थिये हैं, रास्टपती सासन कहां लगा था, केरल में, सबसे तहले, रास्टपती सासन या प्रेसिडेंट रूल कहां था, केरल में, ठीक है, दूसरा कहां पर, सबसे जादा समय के लिए, याद रखेंगे, सबसे जादा समय के लिए कहां लगा था, प्रेसिडेंट रूल, यह लगा थ ना दोस्तों पेपसू यानि जब पंजाब और एक थानाभी पनजाब से 1966 में।», ये नाम हुआ करता था पंजाब एंड इस्टर्ण पटियाला इस्टेट उरी ये पेपसू कहते थे उसे ठेकर जब पेपसू का विभाजन हुआ 1966 में तुसे पंजाब और हर्याना नाम दे दिया गया ठेकर यह चीज़ आप याद रखेंगे इसके बाद याद रखेंगे सबसे पर यूपी में लगा है शेयर उत्वत्त कृशियर प्रबुध है ये इस लेंवर नुट इसงड़ सकता तो एक सुसुत斯 कर midwestarर में एक सब्सक्राइब करते हैं अब याद रखेंगे एक केस आया था ईसरुमरी केस ऐसा बोमई केस आया था ये प्रेसिडेंट रूल से ही रिलेटेड आया था सुप्रीम कोट में जिसमें सुप्रीम कोट ने ये कहा था जिसमें सुप्रीम कोट ने ये कहा था कि इसमें सुप्रीम कोट ने कहा कि सेंटर में पार्टी के जना देश को देखकर पार्टी के जनादेस को देखकर या सरकार को देखकर किसी स्टेट में या सरकार को देखकर किसी स्टेट में National Emergency यसा President Rule नहीं लगाया जा सकता President Rule नहीं लगाया जा सकता लेकिन आपके धिमाद में ये प्रश्न उठना चाहिए कि आतेरा ऐसा Supreme Court ने क्यों कहा और यह एसर गोमनी केस आया क्यों Supreme Court में इसके पीछे क्या reason था और यह एसर गोमनी केस आया कन था भी यह तो यह आये था 1977 में आया था इसके इसके पीछे क्या था? व्याद रखेंगे जब 1997 में Center में जनता पार्टी की जनता पार्टी क्या करती है, उन नाइन स्टेट्स में, जहांपर कॉंग्रेस की सरकार थी, वहांपर उन्होंने क्या प्रेसिडेंट रूल लगा दिया, यह कहकर कि पूरे देश की जनता ने मुझे जनादेश दिया है, तो आप उस राज्य में आपकी सरकार नहीं हो सकती, ज इसके बाद फिर क्या होता है, जब 1980 में, जब 1980 में कॉंग्रेस वापस सरकार में आती है, 1977 में जनता पार्टी की सरकार थो बनती है, और हमाने इस तत्य को कहकर, इस बात को कहकर कि पुरे देश की जनता ने हमें जनादेश दिया ताफ इस 9 स्टेट में आपका जो है सरकार नहीं चलेगा और इस ते में वहाँ पर क्या कर रहा हूं प्रेसिडेंटरूल इंपोस कर रहा हूं कि आपने जैसा किया वैसा हमने भी किया आपने कहा कि सेंटर पुरे देश की जनता ने हमें जनादेश दिया अब हमें पुरे देश की जनता ने हमें जनादेश दिया इसलिए आप 11 स्टेट में क्या करूंगा मैं प्रेसिडेंटरूल इंपोस कर रहा हूं ने किया और इसी ब पहली बार कब 1998 में सबसे पहली बार इंडिया में इंडिया में इमर्जनसी पर यानि कि आपात पर इमर्जनसी पर क्या हुआ जूडिसियल रिव्यू हुआ इमर्जनसी पर क्या हुआ जूडिसियल रिव्यू हुआ और आप लोगों को बता है जूडिसियल रिव्यू जो है इससे सरीय कहां से लिया है हमने यह अमेरिका के सम्विधान से लिया है न्याइक पुनरिक्षन इसकी चर्चा मैंने पहले भी बहुत बार करी है कि न्याइक जो हमीशा किसके द्वारा होता है सुप्रीम कोड के द्वारा ही किया जाता है और न्याइक पुनडिक्शन का जो बेश है हमारे Constitution में वो कौन सा है Article 13 Article 13 is based of judicial review in India और इसी Article 13 के तहद क्या करता है सुप्रीम कोड judicial review करता है हमारे देश के कई सारे कानून का ठीक है और अगर भी कोई भी कानून अगर सम्विधान के अनुरूप नहीं पाया जाता है उस कानून को निरस्ट भी करता है कौन सरवोच्चन आया है ठीकर जुसकी चर्चा Article 124 में की गई है यारी इन सभी facts को आपने याद रखना है आपसे पूछा जा सकता है S.R. Bomae Case का संबंद के से जसे PCS के आप एक्जाम लखते हैं NDA के CDS के ऐसे एक्जाम में इन केस संबंदित तक्य भी पूछ दिये जाते हैं इन केस से संबंदित Y.A.S. आप से पूछ दिये जाते हैं दोस्तो इन सभी तक्त्तियों को याद रखना है अब हम लोग बात करते हैं सबसे तीसरी emergency की जिसका नाम है दोस्तो financial emergency या जिसे हम लोग क्या कहते हैं जिसे हम लोग दोस्तों बोलते हैं वित्या आपाद वित्यापाद की अगर चर्चा करें तो इसकी चर्चा किस आर्टिकल में है इसकी चर्चा आर्टिकल 360 में है और याद रखेंगे की इसमें क्या होता है वहाँ पर दूस्तों चिक? अब इसके आगे की بात करते याद रखेंगे इसके अंदर Passion अब तका ग्रांड क्या होता है, इसका आधार क्या होता है, तियाद रखेंकि अगर financial unstability हो, financial क्या हो, unstability हो, यानि कि अगर ग्रित्थीय और स्थिरटा हो, जो au Jiantica कभी पैसा बहुत जादा है, कभी पैसा कम है, ये काफी क्या हो, ये बहुत जाधा हो, थीफ है? या फिर financial credit क्या हो यानि सरकार के पास जो पैसे की क्या होजाए कमी होजाए financial credit क्या हो काफी कम होजाए तो इस case में president क्या करता है financial emergency की यानि वित्या आपात की घोशना कर सकता है ये case की इस दोनों इस्तथी में राष्टपति जो है वित्या आपात की घोशना कर सकता है इस तथी को आप याद रखेंगे दूसरी बात आप याद रखेंगे इंडिया में अभी तक इंडिया में अभी तक financial emergency यानि वित्या आपात नहीं लगाया गया है यानि नहीं लागू किया गया है और याद रखेंगे दोस्तों कि अगर ये जो मतलब declaration है ना अगर पार्लेमेंट याद रखेंगे अगर पार्लेमेंट इस declaration को दो मत के अंदर इस declaration को टू मत के अंदर क्या करतें? पास कर दे तू मंत के अंदर क्या कर दे पास कर दे तो यह अगले मतलब तो यह unlimited time के लिए क्या होती है अनिस्चित काल के लिए लागू हो जाती है unlimited time के लिए क्या होती है लागू हो जाती है और इस दोरान क्या होता है दोस्तों कि मतलब प competitionsalis और अपना इस दोड़ान को क्या होता है कि मतलब to को고 के टैक्सरेट त्याइन्द अपने टैक्सरेट यादा है छफी जादा बढ़ा देती है में गौपनींको बढ़ता होती दुब इससे सहरे में त्था क्या होगा tax rate को ज़्यादा कर दिया जा सकता है comment salary लोगों की कम कर सकती है ताकि उनके कर्चे कम हो सके और उनकी आय बढ़ सके इन तर्थियों को बस financial emergency में आपने याद रखना है अब article 360 हम लोगों ने पढ़ा तो दोस्तों एक article है जो काफी important है जिसको हम लोग बोलते है article 361 article 361 क्या है दोस्तों इसको हम लोग देखते हैं क्योंकि अभी अभी हाल में ये ssa cpo के exam में पूछा गया था यह है special privileges to president article 361 यानि इसमें क्या है राष्टपती को विशेस अधिकार विशेसा अधिकार क्या है या आपर सबसे पहला विशेस अधिकार याद रखेंगे दोस्तों राश्टपती हो या राज्यपाल हो राश्टपती हो या राज्यपाल हो राश्टपती राज्यपाल के करतव्य के मतलब पदिया करतव्यों का यानि जब पद पर रहते हुए उन्होंने जो काम किया है पदिया करतव्यों का किसी न्यायाले में किसी न्यायाले में क्या नहीं हो सकता किसी नियायाले में उत्तरदाई नहीं हो सकता है यानि कि अगर रास्टपती और राज्यपार इन दोनों ने अगर कोई भी कार्य किया हो इनके कारियों के लिए उन्हें किसी भी नियायाले में उत्तरदाई नहीं ठहराया जा सकता है को उन्हें कोट में नह काम सही किया है, अगर कोई राश्टपती या कोई राज्यपाल अपने पद पर रहते हुए, अपने कर्तव्यों का सही से निर्वाहन किया या नहीं किया, ठीक है, आप उसके लिए उन्हें किसी कोट में बुलाकर उनको उत्तरदाई नहीं ठेहरा सकते हैं, इस जिसके लिए स उनके कार्यकाल के दौरान कोई भी क्रिमिनल प्रोसेडिंग्स कोई भी क्रिमिनल कारवाई क्रिमिनल प्रोसेडिंग्स नहीं किजा सकती। और तीसरा याद रखेंगी धिक राष्टपती राजयपाल को उनके कार्यकाल के दौर्वन उनके गिरफ्तारी वगएरा नहीं कि जा सकती है। इनके उपर कोई case भी चलाना होता है कोई अगर उनके उपर case वगर चलाना होता है तो उसके लिए याद रखना है कि 2 मंथ पहले उनको क्या करना होता है अनिवाध यह होता है यह article 361 जाता है इन सभी तर्थियों को याद करूंगा सबसे पहला मैं power and diffuse में यह से मैं जल्दी जल्दी बोल देता हूं आप लोग इसे दोस्तों लिख लेंगे सबसे पहला आप याद रखेंगे कि वह संसद के सत्र को बुला सकता है उसके समाप्ती की घोशना कर सकता है वह संसर के सत्र को बुलाता है और उसके समाप्ती की घोशना कर सकता है याद रखेंगे he can dissolve लोक्षवा वह लोक्षवा को विगटित कर सकता है तो सवाल उठता है कि राज्यसवा को क्यों नहीं विगटित कर सकता भी या क्योंकि राज्यसवा जो है एक पैसा हाउस है एक पामानेंट हाउस है एक अस्थाई सदन है इस जिसको आपने याद रखना है और लोक्षवा का किस आर्टिकल में लोक्षवा की चर्चा की गई है आपको कमेंट्स में जरूर बताएंगे याद रहकेंगे he nominates he nominates two members in where in loksava loksava के अंदर दोश अदस्चियों को क्या करता है और दोश अदस्चियों को यह क्या करता है मनुवीद करता बाइब विच आर्टिकल याद रखेंगे आर्टिकल 331 के तहर्र चौकि अगर बात करें याद रखेंगे नॉमिनेट 12 मेंबर इन राज्यसवा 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 में 12 अदस्यों को मनुनित करता है किस फिल्ड से याद रखेंगे कला साहिब क्यों समाज सेवा करता है 12 अदस्यों को मनुनित करता है कहां राज्यसवा में इसके आखी की बात करेंगे याद रखेंगे जो रास्टपती होते हैं याद रखेंगे तीनों सेनाओं के बहुत ही important point दोस्तों कई बार एक्जाम में पूछा लिया है रास्टपती जो होते हैं तीनों ही सेनाओं के सरवच सेनापती होते हैं इन तक्यों को भी याद रखेंगे तो दोस्तों ये रास्टपती के से संबंदित कुछ important power and duties थी जहां से आपके exam में सवाल पूछे जा सकते हैं तो इसी के साथ हमारे जो रास्टपती का जो power and duties था वो हमारा finish होता है इसके आगे की class में हम लोग vice president और उससे related facts की चर्चा करेंगे आज के लिए दोस्तों हम लोग इतना ही रखते हैं बाकी हम लोग मिलते हैं अगली class के अंदर तब तक के लिए आप लोग इसी तरह पढ़ते रहें and मिलते हैं अगली class में